सबको प्रभु यीशु मसीह के नाम से जय मसीह की। मेरे प्रियो, आज की वीडियो में हम देखेंगे कि क्या जादू टोना असल में होता है और अगर होता है तो लोग जादू टोना क्यों करते हैं और उन्हें क्या लाभ होता है जादू टोने से। मेरे प्रियो, ये वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबको धन्यवाद करना चाहूँगा कि मैं <clears throat> बहुत ही ज़्यादा बीमार था और आप सब लोगों ने मेरे लिए प्रार्थना की और अभी मैं हंड्रेड में नाइन्टी परसेंट ठीक हूँ। तो मैंने सोचा मैं क्यों प्रभु का काम क्यों रोकूं, कितने दिन हो गए मैंने वीडियो नहीं डाला, तो प्रभु का काम होते रहना चाहिए। अभी फ़िलहाल मैं अभी भी टेन परसेंट ठीक नहीं हूँ। मैं आ, मुझे सर्दी जुकाम बहुत बुरी तरह से पकड़ रखा है। <laughs> तो फ़िलहाल अभी <clears throat> आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज के इस वैज्ञानिक और मॉडर्न टेक्नोलॉजी के दौर में लोग जादू टोना और आत्माओं में बिल्कुल विश्वास नहीं करते। तो क्या ये असल में होते हैं या फिर ये सब फालतू बातें हैं? मेरे प्रियो, अगर मैं आपसे कहूँ कि जादू टोना यानी काला जादू और आत्माएँ असल में होती हैं तो आप क्या कहेंगे? दुनिया के कई हिस्सों में जादू टोने का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन अफ्रीका में इसका बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। मेरे प्रियो, अब हम एक वीडियो देखने वाले हैं। उस वीडियो में एक पास्टर जी और एक विच डॉक्टर वो कहते हैं, यानी कि ओझा, वे आपस में आत्मिक लड़ाई लड़ रहे हैं। हम वो वीडियो देखने वाले हैं। तो चलिए, ओझा एक बार फिर से पास्टर पे आक्रमण करता है, आत्मिक आक्रमण। और पास्टर जी ऑलमोस्ट गिर ही चुके थे कि उन्होंने फिर से यीशु के नाम से वार किया। और देखिए किस तरह से वो बचने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अंत में यीशु के नाम से वो गिर गया। और यीशु के नाम में कितनी शक्ति है हम देख सकते हैं। यीशु ही सर्वश्रेष्ठ है और ये सब बुरी शक्तियाँ यीशु के सामने बच्चे के खिलौने की तरह है। पास्टर जी पवित्र पानी से यानी पवित्र जल से जिसे यीशु के नाम से शुद्ध किया गया है उन पर उन पर छिड़कते हैं और अंत में उन तीनों को चर्च के अंदर ले जाया जाता है और उनके लिए प्रार्थना की जाती है और उनके अंदर की दुष्ट आत्माएँ निकाली जाती है यीशु के नाम से। यीशु ही सर्वश्रेष्ठ है, उसके सामने कोई नहीं टिक सकता। ऐसा कभी नहीं हो सकता, ये सब झूठ है, ये सब फालतू वीडियो आप मुझे मत दिखाएं, मैं नहीं देखना चाहता ये सब वीडियो, फालतू वीडियो। मैं जानता हूँ आप में से बहुत लोगों के मन में ऐसे सवाल होंगे और इसे ही साबित करने के लिए कि काला जादू असल में होता है और लोग काले जादू के जरिए बुलेट प्रूफ भी बन जाते हैं, यानी गोली भी उनका कोई नुकसान नहीं कर सकती। हम सब जानते हैं कि फुटबॉल कितना बड़ा गेम है और जीतने वाली टीम को वर्ल्ड कप मिलता है और वो वर्ल्ड कप जो होता है वो सोने का होता है, प्योर सोने का।
और ऑब्वियसली उस सोने के कप को जीतने के लिए हर टीम अपनी भरपूर कोशिश करती है, यहाँ तक कि वे काले जादू का भी सहारा लेती है। अभी हम देखेंगे कैसे। जैसा कि हम देख सकते हैं, एक ओझा गोल पोस्ट में कुछ जादू टोना कर रहा है ताकि कोई इस साइड में कोई गोल ना डाल सके। फिर टीम आती है और खेल खेला जाता है। और यह इस गोल पोस्ट में एक और देखिए, ये खिलाड़ी किस तरह से जादू टोने की हुई चीज़ उधर लगा रहा है गोल पोस्ट में। जादू टोने की मदद से ये लोग एक गोल डाल देते हैं। और ध्यान से देखिए बॉल किस तरह से हवा में तैर रही है। मैं आपको एक बार फिर से दिखाता हूँ। देखिए, ध्यान से देखिए बॉल किस तरह से हवा में तैर रही है। ये दरअसल दुष्ट आत्माएं इनकी मदद कर रहे हैं गोल डालने में मेरे प्रियो। और दुष्ट आत्माएं इस वक्त ग्राउंड में मौजूद हैं। और देखिए किस तरह से ये लोग जो जादू टोने की हुई चीज़ है उन्हें फेंक रहे हैं। ज़रा इस बंदे को ध्यान से देखिए, ये किस तरह से सॉक्स ठीक करने के बहाने ओपोनेंट टीम के गोल पोस्ट में जादू टोने की सामग्री फेंक आया है। और किस तरह से अचानक से इस, इस बंदे के पैर में बॉल आ गया खुद ब खुद। आप देखिए कहाँ से ये कैसे हो रहा है। और इस बंदे को ज़रा ध्यान से देखिए किस तरह से ये दुष्ट आत्माओं को बुला रहा है और एक तरह का जादू टोने वाला पाउडर, अ, ग्राउंड के चारों तरफ फैला रहा है। ध्यान से देखिए, देखा आपने? इस बंदे को ज़रा ध्यान से देखिए, ये किस तरह से भागता हुआ आया और जादू टोने की सामग्री विरोधी टीम के गोल पोस्ट में लगा के भाग गया। देखा आपने? और उन्होंने एक गोल डाल भी दिया उनकी टीम ने। देखा किस तरह से जादू टोने की मदद से इन्होंने ये किया है। क्या आप जानते हैं कि क्रिस्टियानो रोनाल्डो जैसे बड़े खिलाड़ी भी दुष्ट आत्माओं की पूजा करते हैं ताकि वे हमेशा सक्सेसफुल खिलाड़ी रहें और हमेशा बड़ी कीमत उन्हें मिलती रहे। मेरे प्रियो, जरा इस वीडियो को ध्यान से देखिए, आप इधर दुष्ट आत्माओं को देख पाएंगे, यानी दुष्ट आत्माओं के काम देख पाएंगे। जरा एक बार इस बॉल को ध्यान से देखिए, कुछ नोटिस किया आपने? मेरे प्रिय, रोनाल्डो के शूट करने से कुछ सेकंड आगे ये बॉल हवा में उठती है। जरा ध्यान से देखिए फिर से देखिए, देखा ये बॉल जरा सी उठी और रो-, रोनाल्डो ने एकदम शॉट किया और ये बॉल गोल में चली गई, यानी गोल हो गया।
देखा तो मेरे प्रियो, ये दुष्ट आत्माएं हैं जो इनकी मदद करती हैं। और बॉल थोड़ी सी ऊपर होने का मतलब है मेरे प्रियो, जब बॉल थोड़ा ऊपर होता है, ग्राउंड लेवल से थोड़ा ऊपर होता है, तो उसे शूट करने में आसानी होती है। तो ये दुष्ट आत्माएं मदद कर रही है इनकी। और यदि आप सोच रहे हैं कि वो दूसरे लेफ्ट वाले पैर से बॉल उछली होगी, तो ऐसा हरगिज नहीं हो सकता। और ऐसा हरगिज नहीं होता कि ज़मीन हिल जाए और बॉल थोड़ी ऊपर उठ जाए। तो मेरे प्रियो, ये दुष्ट आत्माएं हैं जो रोनाल्डो की मदद कर रही हैं। प्रियो, जैसे कि मैंने पहले कहा कि ये जो दुष्ट आत्माएं हैं ये पहले तो भलाई करती हैं, लेकिन बाद में डबल ट्रिपल चौपल बुराई करती है इंसानों का, जो इनके साथ खिलवाड़ करता है। तो बिल्कुल ऐसा ही ओझा टीबी जोशुआ, आप जानते होंगे प्रॉफिट टीबी जोशुआ को, इनके चर्च में आया था। बिल्कुल ऐसा ही आ, क्या कहते हैं ओझा। तो वो दरअसल बहुत परेशान था दुष्ट आत्माओं से। तो टीबी जोशुआ ने उनको प्रार्थना किया हुआ पानी दिया, मॉर्निंग वाटर जिसे कहा जाता है। और जब उस ओझा ने उस प्रार्थना किया हुआ पानी उस दुष्ट आत्माओं की चीज़ों के ऊपर डाला तो क्या हुआ, चलिए देखते हैं।
This one is the the juju, the pot and everything. Now here we do the sacrifice. That is the pot. I'm not coming there when the sacrifice going on. I'm sending people because the charm is too powerful. This is the anointing water. The name of Jesus. I command you to destroy in the name of Jesus. I command you to destroy in the name of Jesus. See smoke, see smoke, see smoke, smoke is coming out. Hey, hey, see smoke, smoke. The power, the power is going out. The spirit is going out. The spirit is going out.
इस मटके से जो चीज़ें निकल रही है वे असल में दुष्ट आत्माएं हैं। जो पानी इसमें डाला गया वो प्रार्थना किया हुआ पानी है और यीशु की शक्ति से सारी दुष्ट आत्माएं निकल रही है, जैसा कि आप देख सकते हैं।
In the, in the name of Jesus. In the, Jesus, Jesus, Jesus. See the smoke is going out. Jesus. I'm afraid the the spirit is going out. The spirit is going out. Yeah, Chineke. Jesus, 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 my hand is, is shocking my hand, my hand. Jesus, Jesus, in the name of Jesus, I need to go out. In the name of Jesus, he's shocking me, shocking me, my hand. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. I want to go out in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Prophet T.B. Joshua sent me to destroy with the anointing water and they destroy in the name of Jesus. Must be destroyed in the name of Jesus. Must be destroyed in the name of Jesus. Every point is Jesus command you to destroy in the name of Jesus. In the name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You must go to Lagos in the name of Jesus. You must go to Lagos in the name of Jesus. This.
इस ओझा ने जिस दुष्ट आत्मा को पाला था, जब उसने उसको छूने की कोशिश की तो उसके हाथ में ही हमला कर दिया। प्रार्थना किया हुआ पानी जब यीशु के नाम से लगाया तो उसे चंगाई मिली। तो मेरे प्रिय, आप देख सकते हैं ये दुष्ट आत्माएं कितनी बुरी होती है। आप उन्हें पालते हैं और अंत में वो आपको ही उल्टा डसती है, सांप की तरह। अब एक बात बोल के मैं ये वीडियो अंत करना चाहूँगा। मेरे प्रियो, हम निर्गमन की पुस्तक में पढ़ते हैं, जब मूसा अपनी लाठी ज़मीन में फेंकता है तब वो एक सांप में बदल जाती है। और फैरो यानी मिस्र के राजा के जो जादूगर होते हैं, वे लोग भी अपनी अपनी लाठी ज़मीन में फेंकते हैं और वो भी सांप में बदल जाती है। उस वक्त हम देखते हैं मूसा का जो सांप है वो उन फैरो के जो जादूगरों के जो सांप होते हैं उनको निगल जाती है। इससे हम ये जान सकते हैं कि परमेश्वर इन सब जादूगरों से, इन सब दुष्टों से या इन सब दुष्ट आत्माओं से और शैतान से बड़ा है। परमेश्वर से कोई भी नहीं लड़ सकता, उसके बराबर कोई भी नहीं। मेरे प्रिय, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना। यीशु मसीह आप सबको आशीष दे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए यीशु आप सबको सुरक्षित रखे। जय मसीह की।